आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं hormonal imbalance के बारे में। हमारी बॉडी में जब भी हार्मोन्स का इम्बैलेंस होता है तो यह बहुत सारी बीमारियों को पैदा करता है। पहली बात तो एक चीज़ समझ लीजिए कि hormonal imbalance केवल किसी पर्टिकुलर जेंडर तक रिलेटेड नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि केवल फीमेल्स के साथ में hormonal imbalance होता है, मेल के साथ में भी ऐसा प्रॉब्लम आती है। हमारे शरीर में जनरली जो हम नॉर्मली हार्मोन्स जानते हैं, फीमेल में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन होता है और मेल के अंदर टेस्टोस्टेरोन होता है। लेकिन दोनों ही पार्टनर्स में हमेशा दूसरे हार्मोन्स भी पाए जाते हैं। मतलब फीमेल्स के अंदर भी टेस्टोस्टेरोन होता है और मेल के अंदर भी ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन होते हैं, साथ में ऑक्सीटोसिन होता है। मतलब सभी प्रकार के जो hormone है वो मेल फीमेल दोनों में पाए जाएंगे। केवल कितनी मात्रा में पाए जाएंगे, कितना ज़्यादा, कौन ज़्यादा होगा कौन कम होगा, केवल उसमें अंतर होता है। इसी के साथ जो साइकिल्स होती है, जैसे फीमेल्स के अंदर मेंस्ट्रुएशन की एक साइकिल होती है जिसमें उनके जो हार्मोन्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अप एंड डाउन करते रहते हैं। मेल के अंदर भी ऐसा होता है। ऐसा नहीं है कि केवल फीमेल की साइकिल्स होती है, मेल के अंदर भी हार्मोन्स की अलग-अलग साइकिल्स होती है। उनके hormone लेवल भी अलग-अलग हेल्थ कंडीशन के हिसाब से, अलग-अलग स्टेज के हिसाब से, अलग-अलग एज के हिसाब से वेरी करते हैं। तो hormone imbalance को समझना केवल फीमेल्स के लिए ज़रूरी नहीं है, मेल्स के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सभी, सभी प्रकार के लोगों में, सभी, चाहे वो किसी भी उम्र के हों, किसी भी जेंडर के हों, जाति के हों, कास्ट के हों, अमीर हों, गरीब हों, सभी को hormonal imbalance से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। अगर कोई व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति के अंदर जो हार्मोन्स है वो इम्बैलेंस कंडीशन में चल रहे हैं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। सबसे पहली चीज़ तो है थायराइड प्रॉब्लम का होना। यदि आपके हार्मोन्स इम्बैलेंस कंडीशन में हैं तो आप बहुत ज़्यादा प्रोन होते हो किसी भी प्रकार की थायराइड प्रॉब्लम के लिए। जो टी थ्री, टी फोर और टी एस एच होते हैं, ये तीनों ही वेरी कर सकते हैं, कभी कोई बढ़ सकता है, कोई घट सकता है। मतलब टोटल मिलाकर के आपको किसी ना किसी प्रकार की हाइपर या हाइपोथायरॉयडिज्म की प्रॉब्लम हो सकती है। डायबिटीज़ का होना एक अपने आप में hormonal imbalance का एक सिम्टम्स है। यदि आपकी बॉडी में हार्मोन्स लेवल सभी सामान्य अवस्था में हो तो थायराइड प्रॉब्लम, तो डायबिटीज़ प्रॉब्लम नहीं होती। डायबिटीज़ हो रही है इसका मतलब ही है कि आप में हार्मोन्स का इम्बैलेंस चल रहा है। इसके अलावा फीमेल्स की एक डिसीज़ होती है पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज़। ये जो प्रॉब्लम है ये तो बिल्कुल क्लासिकल सिम्टम है कि आपकी बॉडी के अंदर हार्मोन्स का इम्बैलेंस है और ये इसकी तो एक पूरी एक साइकिल बन गई है। अगर आपकी बॉडी में पहले hormone का इम्बैलेंस होगा, फिर ये फीमेल को जाके पीसीओडी पैदा करेगा, फिर पीसीओडी के कारण उसके हार्मोन्स और ज़्यादा इम्बैलेंस होंगे, फिर और ज़्यादा इम्बैलेंस और ज़्यादा पीसीओडी को बढ़ाएंगे, फिर पीसीओडी से वापस hormone imbalance का होगा। मतलब ये एक ऐसी साइकिल बन जाती है कि बहुत सारी फीमेल्स के लिए इसे तोड़ना ही अपने आप में बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है। इसके बाद यदि आपको hormone imbalance है तो आपको मूड स्विंग होंगे, आपको नींद प्रॉब्लम आ सकती है, आपको इंसोम्निया की कंडीशन हो सकती है, डिप्रेशन के लिए आप बहुत ज़्यादा प्रोन हो सकते हैं, आपको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आ सकती है, साइजोफ्रेनिया, अलग अलग चीज़ों का दिखाई देना, सुनाई देना, मन के अंदर बहुत ही घबराहट सा रहना, चीज़ों को नहीं समझ पाना, बहुत जल्दी आपको किसी भी चीज़ का हर्ट हो जाना, ओसीडी का होना, ये सारी प्रॉब्लम भी कहीं ना कहीं hormonal imbalance के कारण होती है। इसलिए hormone को सेट करके रखना, साम्यावस्था में रखना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज के वीडियो में इनको हमें कैसे सेट रखना है हम उसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ तो एक बात समझ लीजिए, यदि आपकी बॉडी में hormone imbalance है तो ये बहुत ही ज़्यादा इंडिकेट करता है कि आप एक्सरसाइज नहीं करते या फिर आप एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा करते हैं, दोनों ही बातें। यदि आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, यदि आप व्यायाम नहीं करते हो तो हमारी बॉडी में बहुत ही ज़्यादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ जाता है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। अब बहुत सारे लोगों का मानना होता है कि भाई व्यायाम का मतलब डायरेक्टली केवल वेट से है, अगर आप मोटापे के शिकार हो तो ही आपको व्यायाम करना है, ऐसा नहीं है। व्यायाम का आपके मोटापे से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है। ठीक है, वजन मेंटेन होना चाहिए, ज़रूरी है, बहुत अच्छी बात है। यदि आप अच्छे फिगर के हो तो बहुत अच्छी बात है, आप अट्रैक्टिव दिखते हो, बहुत बढ़िया। लेकिन इसका केवल व्यायाम वहीं तक सीमित नहीं है, व्यायाम के और बहुत सारे अनगिनत फ़ायदे होते हैं। यदि आप रेगुलर व्यायाम नहीं कर रहे हो, चाहे आप भले ही दुबले हो, आप सोचो कि हमें तो एक्सरसाइज करने की ज़रूरत ही नहीं है, हम तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दुबले हैं, ऐसा नहीं है, वहाँ पर भी नहीं है। यदि आप व्यायाम नहीं कर रहे हो तो आपकी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा टॉक्सिक का लेवल बढ़ जाता है। अब इसको सिंपल सी तरीके से समझो, जैसे हम लोग घर पे रहते हैं अपने घर पे, तो घर के अंदर नॉर्मल झाड़ू पोछा बर्तन, नॉर्मल रोज़ की डस्टिंग होती है, वो पर डे होती है। लेकिन यदि हम हर महीने में एक दो बार अपने घर की जो सीवर लाइन होती है, जो गंदगी निकलने की जो पाइप होते हैं, उसको हम क्लीन नहीं करें, उसके अंदर साफ़ सफाई नहीं करें, घर के जो जाले होते हैं उनकी साफ़ सफाई नहीं करें, बाथरूम को प्रॉपर तरीके से क्लीन नहीं करें, तो क्या होगा, पंद्रह बीस दिन में घर के अंदर अजीब प्रकार की एक सीड़न की स्मेल आने लगेगी। घर के अंदर कॉकरोच बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, मधुमक्खियाँ, मच्छर, सॉरी मधुमक्खी नहीं मक्खियाँ, मच्छर, ये सब बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। ये सब क्यों होंगे? क्योंकि घर के अंदर गंदगी है। भले ही आप नॉर्मल की क्लीनिंग रोज कर रहे हो, व्यायाम करना एक तरीके से हमारी बॉडी को क्लीन करने का एक तरीका है। जब आप व्यायाम करते हो तो हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही सही तरीके से होने लगता है, तेज होने लगता है। जब ब्लड प्रॉपर तरीके से दौड़ता है तो जितने भी न्यूट्रिशन वाली चीज़ें हैं वो एक एक सेल तक बहुत ही आराम से पहुंच पाती है और उन सेल के अंदर जो गंदगी भरी हुई है वो भी ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू वापस आ पाती है। अब व्यायाम करने की जो डेफिनेशन है, मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगी कि आप दो घंटे एक्सरसाइज करो, तीन घंटे एक्सरसाइज करो, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। व्यायाम के बहुत ही क्लासिकल सिम्टम है। मैंने आप लोगों को जब अष्टांग संग्रह का व्यायाम वाला चैप्टर पढ़ाया था, दिनचर्या का चैप्टर पढ़ाया था अपने सेकंड चैनल पर learning ayurved with doctor Neha, उसमें मैंने आप लोगों को समझाया था कि व्यायाम के ना दो ही सिम्टम होते हैं।
पहली चीज़ तो आपका सांस की गति तेज हो जाए। यदि आपकी सांस की गति तेज हो गई है तो आपने व्यायाम कर लिया। दूसरी बात, पसीना आ जाए। ये दोनों चीज़ें साथ में होनी चाहिए। एक हो गया एक नहीं हुआ तो फिर व्यायाम कंप्लीट नहीं हुआ। तो इस हिसाब से हर व्यक्ति अपने हिसाब से इंडिविजुअल अपना व्यायाम तय कर सकते हैं कि उनको कौन सा करना है और कब तक करना है। आप कार्डियो कर सकते हो, आप डांसिंग कर सकते हो, आप स्विमिंग कर सकते हो, आप जॉगिंग कर सकते हो, आप कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर सकते हो, कुछ भी करना है, लेकिन व्यायाम किसी ना किसी प्रकार से आपको करना है। सिम्टम्स दो ही हैं कि आपका रेस्पिरेशन तेज हो जाए, पसीना आ जाए। फॉर एग्जाम्पल, आप कभी दौड़ते नहीं हो और आप पहली बार मेरा वीडियो देखने के बाद कल अचानक से दौड़ने चले जाओ तो आप 50 मीटर 100 मीटर दौड़ोगे, आपकी सांस फूल जाएगी, लेकिन सांस तो फूल गई लेकिन पसीना नहीं आया, तो ये व्यायाम नहीं हुआ। ऐसी कंडीशन में आपको 50 मीटर दौड़ना है, फिर थोड़ा सा अपने रेस्पिरेशन को कंट्रोल करना है, भाई थोड़ी नॉर्मल कंडीशन पर आ जाए, उसके बाद फिर वापस दौड़ना है, फिर थोड़ा सा आराम करना है, फिर वापस दौड़ना है, फिर आराम करना है। इस तरीके से यदि आप जॉगिंग करोगे तो थोड़ी देर के बाद 10-15 मिनट के बाद आपको दोनों सिम्टम आ जाएंगे कि सांस की गति भी तेज हो गई और पसीना भी आ गया। सेकंड, अगर आप रोज़ बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हो, आप रोज़ आधे किलोमीटर दौड़ लेते हो, तो हो सकता है आप 1 किलोमीटर दौड़ लो, उसके बावजूद आपको रेस्पिरेशन तेज नहीं हो, पसीना भले ही आ जाए क्योंकि आपको पसीना बहुत ज़्यादा आता है, तब भी ये व्यायाम नहीं हुआ। आपको ये दोनों सिम्टम्स पूरे होने चाहिए। अब मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में एक चीज़ बोली थी कि जो लोग ज़्यादा व्यायाम करते हैं उनको भी हार्मोनल प्रॉब्लम होती है। यदि आप ज़्यादा व्यायाम करते हो और ख़ास तौर से प्रॉपर ट्रेनर के साथ में नहीं करते हो, मतलब आप किसी बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहे हो वहाँ एक अलग बात है, आप किसी स्पोर्ट एक्टिविटी के लिए तैयारी कर रहे हो, किसी कोच के अंडर में तैयारी कर रहे हो, वहाँ भी बहुत अलग बात है, ठीक है, वो एक अलग चीज़ है कम्प्लीटली। लेकिन यदि आप किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो लेकिन आप बहुत ज़्यादा व्यायाम करते हो और उसके अप्रोप्रिएट में आपकी डाइट नहीं है, उसके अप्रोप्रिएट में आपका मसल रिलैक्सेशन की जो थेरेपी होती है वो नहीं है और उस व्यायाम के अकॉर्डिंग में आपकी बॉडी को रेस्ट नहीं मिल रहा है, तो भी आपको हार्मोनल प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए आपको सामान्य मात्रा में, सामान्य अवस्था में और अपने शरीर के हिसाब से व्यायाम करना बहुत ज़रूरी है। पर डे आपको व्यायाम करना है, रोज़ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट हफ्ते में 4 दिन व्यायाम करना ही करना है, ठीक है। ये हुआ पहला। यदि आप चाहते हो आपके hormone balance कंडीशन में रहें, मेल या फीमेल दोनों ही, तो आपको व्यायाम करना ही पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है अच्छे से खाना पीना। अब खाने में यदि आप दूसरों के वीडियोस देखो या फिर गूगल पे रिसर्च करो तो बहुत सारे लोग बोलेंगे ज़्यादा प्रोटीन डाइट लेनी चाहिए, ये लेना, ये खाना चाहिए, वो खाना चाहिए। लेकिन मैं आपसे एक बात बोलूँगी, ये जो कैमरा हिल रहा है ना, मेरा डॉगी हिला रहा है बार बार। हाँ, जो मैं आपको बता रही थी कि जो कार्बोहाइड्रेट कम लेना चाहिए और प्रोटीन ज़्यादा लेने चाहिए, इस मामले में मैं बहुत ज़्यादा इस बात से सहमत नहीं हूँ। क्यों? उसका कारण है कि आप क्या खाना खाते हो उससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस खाना खाते समय आपकी जठराग्नि की क्या कंडीशन है उससे फ़र्क पड़ता है।
यदि मैं आपको एक डाइट शेड्यूल बना के दूं, आपको मैं अपना एक चार्ट बना के दूं कि आपको किस तरीके से खाना पीना चाहिए, तो मेरे अकॉर्डिंग, ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है आप लोगों के अकॉर्डिंग, लेकिन मेरी तरफ से मैं आप लोगों को बता देती हूँ। मेरा मानना है कि हर व्यक्ति को मॉर्निंग में पाँच से छः के बीच में उठ जाना चाहिए। यदि आप इतने बजे उठ रहे हो, छः बजे के करीबन उठ रहे हो, उठने के बाद आपको एक गिलास पानी पीना है। इस पानी में आप अपनी आवश्यकता अनुसार, अपनी नीड अनुसार थोड़ा सा नींबू मिला सकते हो, या फिर कभी-कभी शहद मिला सकते हो, या फिर कभी-कभी नॉर्मल पानी ले सकते हो। मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी कि आप तीन चार ग्लास पानी सुबह-सुबह उठकर पीजिए, एक गिलास पानी सफिशिएंट है। मैं आपको कभी नहीं बोलूँगी कि आप सुबह-सुबह उठ करके बहुत ज़्यादा पानी पियो, एक गिलास पानी सुबह उठकर सफिशिएंट होता है। उसके बाद आप नॉर्मल अपनी दिनचर्या के काम करो, सुबह फ्रेश होना, जॉगिंग करना, एक्सरसाइज करना, बाकी जो भी आपके काम है जो भी आप करते हो सुबह-सुबह आपको करने चाहिए। उसके बाद मॉर्निंग में आठ से नौ के बीच में आपको थोड़ा सा लाइट ब्रेकफास्ट करना चाहिए, जिसमें आप एक टोस्ट खा सकते हो, एक पराठा खा सकते हो, या, या आधी कटोरी दलिया बना के खा सकते हो, थोड़ी खिचड़ी खा सकते हो, कुछ भी जो सारी चीज़ें हैं जो आपके ब्रेकफास्ट में लेते हो वो आपको आठ से नौ के बीच में लेना चाहिए। ब्रेकफास्ट में आपको फल कभी नहीं खाने चाहिए, ब्रेकफास्ट में दूध आपको कभी नहीं लेना चाहिए, ब्रेकफास्ट में आपको हैवी खाना कभी नहीं खाना चाहिए। कई लोग बोलते हैं कि ब्रेकफास्ट बहुत हैवी होना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता, मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि यदि आप हैवी ब्रेकफास्ट करते हो तो फिर आपको पूरे दिन भूख नहीं लगती और पूरे दिन आपका पेट ऐसे ही गुमसुम पड़ा रहता है, क्योंकि सुबह सुबह के टाइम पर जठराग्नि उतनी एक्टिवेट नहीं होती है, हल्की रहती है। सुबह के टाइम पर मंदाग्नि रहती है, ayurved के हिसाब से कफ का प्रकोप काल रहता है, तो वहाँ अग्नि उतनी ज़्यादा एक्टिवेट नहीं होती। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा लाइट आपको लेना चाहिए कुछ भी, ठीक है। उसके बाद आठ से नौ के बीच में आपने ब्रेकफास्ट कर लिया। नौ से लेकर दोपहर के बारह से एक के बीच तक आपको कुछ नहीं खाना है, यानी कि जब आपका लंच का टाइम हो तब तक आपको कुछ नहीं खाना है। उसके बाद जो भी आपका लंच टाइम है अप्रोक्सीमेटली बारह से लेकर एक के बीच में आपको अपना लंच करना चाहिए। इस लंच में आपको दो रोटी, एक कटोरी दाल, एक कटोरी हरी सब्जियां होनी चाहिए। लंच में आपको कभी भी सैलड नहीं लेना है, लंच में आपको कभी भी फ्रूट नहीं लेना है। इस लंच में यदि आप चाहो तो ड्राई फ्रूट ले सकते हो, एक कटोरी ड्राई ड्राई फ्रूट कोई भी जो भी आपको पसंद है वो आप खा सकते हो। ये आपका लंच हैवी हो जाएगा इससे, ठीक है। आप ड्राई फ्रूट ले सकते हो। ड्राई फ्रूट मैं स्किप वाले इसलिए बता रही हूँ, यदि आपको कंट्रोल करना है, आपको मोटापा है तो आप कम खाइए, यदि आपको मोटापा नहीं है, आपको वजन बढ़ाना है तो आप ड्राई फ्रूट ज़्यादा खाइए। इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। ये आपका बारह से एक के बीच का आपका लंच होना चाहिए। एक बजे आपने लंच कर लिया, उसके बाद बीच में आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है। सीधे शाम को तीन बजे के आसपास, तीन से चार के बीच में आपको एक फ्रूट खाना चाहिए। एक फ्रूट पर्याप्त होता है, कोई भी एक फल खाना है, एक से ज़्यादा फल पर डे आपको नहीं खाना चाहिए। बिल्कुल नहीं ऐसा होना चाहिए कि आप तीन चार सेब इकट्ठे खा लो, तीन चार केले इकट्ठे खा लो, नहीं, एक फल पर्याप्त है।
अब यहाँ बोलोगे कि यार पपीता एक कैसे खाएंगे, इतना बड़ा पपीता या इतना बड़ा तरबूज, तो आप समझ जाओ लगभग एक एप्पल जितनी साइज़ का होता है, एक छोटी कटोरी उसको काट करके उतना पपीता खा सकते हो, उतना तरबूज खा सकते हो। इस प्रकार से लगभग संख्या में एक के हिसाब से जो एक एवरेज साइज निकल रही है वो आपको खाना चाहिए। ठीक है, शाम को तीन बजे के आसपास में। उसके बाद शाम को पाँच बजे के आसपास में आपको डेयरी प्रोडक्ट यदि आप लेते हो तो लेने चाहिए, यदि आप वेगन हो आप नहीं लेते हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। शाम को जो टी टाइम होता है या फिर ऑफिस से लौटने के बाद का जो टाइम होता है शाम को पाँच से छः के बीच में, उस समय पर आपको इस प्रकार से दूध वाला कोई प्रोडक्ट है या फिर उस टाइम पर आप कुछ और लेना चाहते हो हल्का लाइट तो ले सकते हो। चूँकि यहाँ पर आ, मैं ayurved को फॉलो करती हूँ इसलिए मैं आप लोगों को बोलूँगी दूध के साथ में अम्ल का अम्ल का सेवन करना निषेध बताया गया है, दूध के साथ में लवण रस का सेवन निषेध बताया गया है, क्योंकि दूध के साथ जब आप खट्टी चीज़ें खाते हो या फिर दूध के साथ आप नमक खाते हो तो ये विरुद्ध आहार बन जाते हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पर शाम को पाँच बजे लेने के लिए बोला है, क्योंकि यदि आपने तीन बजे कोई फल खाया है तो अगले दो घंटे तक फल पच जाते हैं। पाँच बजे आप लोगे तो रात के डिनर में काफ़ी ज़्यादा टाइम होता है, तो दूध का विरुद्ध आहार नहीं बनेगा, इसीलिए इस टाइम पर दूध लेना फ़ायदेमंद होता है। ठीक है, इसके बाद शाम को सात से आठ के बीच में आपका डिनर होना चाहिए। डिनर में फिर से दो रोटी, एक बड़ी कटोरी हरी सब्जियां, एक बड़ी कटोरी दाल आप ले सकते हो। लंच और डिनर दोनों में ही आपको अचार का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अचार, आम के अचार या फिर आम के अलावा आप नींबू का अचार, ये दो अचार का सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। अचार बहुत ही अच्छी चीज़ है क्योंकि ये डाइजेशन को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करती है और आपके खाने को बहुत ही अच्छे तरीके से पचाती है। तो अचार का सेवन ज़रूर करना है, लेकिन अचार कैसे खाया जाता है उसको समझ लीजिए। अचार कभी भी ऐसे उठा के पूरा नहीं खाया जाता। अचार का मतलब ही होता है कि उसको चाटते हुए खाना होता है। आपने एक रोटी ली, थोड़ा सा खाया, मुंह में रखा, उसके बाद थोड़ा सा ऐसे लगा करके चाट लीजिए उसको, थोड़ा सा आम का अचार हल्का सा ऐसे लगा करके चाट लीजिए। इस तरीके से आप थोड़ी थोड़ी देर में खाते हो ना तो ये अग्नि को बढ़ाने वाला होता है, खाने को बहुत ही आसानी के साथ पचाने वाला होता है। अब रात में आठ से नौ के बीच में आपने अपना डिनर कर लिया, उसके बाद में नौ बजे से लेकर आप अपने जो भी आपके काम है उन्हें निपटाइए। रात में थोड़ी देर मेडिटेशन करिए और लगभग रात में ग्यारह से बारह के बीच में आपको सो जाना चाहिए। मेरे हिसाब से ये आपकी लाइफस्टाइल होनी चाहिए। अब हर व्यक्ति अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें थोड़ा बहुत चेंज कर सकता है। फॉर एग्जांपल, यदि आप नॉनवेज खाते हैं, चूँकि मैं प्रेफर नहीं करूंगी इसलिए मैंने नहीं बोला था, लेकिन यदि आप खाते हैं तो लंच और डिनर में आप ग्रीन वेजिटेबल्स के साथ में नॉनवेज आइटम रख सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा सैलेड खाते हैं तो फिर आप एक टाइम का जो खाना है, जो आपने लंच लिया है या डिनर लिया है, उसको आप पूरी तरीके से स्किप करके वहाँ पर सैलेड रख सकते हैं। इस तरीके से यदि आप टाइम शेड्यूल सेट करोगे तो आपकी जठराग्नि प्रॉपर बनी रहेगी, एक्टिवेट रहेगी, आपका जो प्रॉपर खाना आपकी बॉडी में पहुंचना चाहिए, जो मॉडर्न के हिसाब से ही बोलते हैं ना कि हर दो दो तीन तीन घंटे में कुछ खाना चाहिए, वो भी लगभग सेट हो जाएगा। और जो विरुद्ध आहार आप गलती से खा लेते हो वो विरुद्ध आहार आप नहीं खाओगे। फॉर एग्जाम्पल, विरुद्ध आहार होते हैं कच्चा खाना और पक्का खाना साथ में खाना। बहुत सारे मॉडर्न वाले लोग बोलते हैं कि वजन कम करना है तो पहले सलाद खाओ, ऊपर से फिर बाद में खाना खा लो, बाद में थोड़ी देर के बाद। ये विरुद्ध आहार है।
कच्चे के साथ में पक्का खाना नहीं खाया जाता, ये नुकसान करता है। ठीक उसी तरीके से दूध का सेवन लोग सुबह सुबह नाश्ते में करवा देते हैं, ये विरुद्ध आहार हो जाता है। फिर कई लोग पराठा खाते हैं सब्जी के साथ में और एक गिलास दूध बच्चे को पिला के भिजवा देते हैं, ये भी विरुद्ध आहार होता है। यदि आप इस तरीके से खाना खाओगे तो आपकी जठराग्नि प्रॉपर रहेगी, आपको न्यूट्रिशन प्रॉपर मिलेगा और सभी चीज़ें जो भी पौष्टिक वाली चीज़ें आप चाहते हो आपकी डाइट में आए वो पर्याप्त मात्रा में पहुंच पाएंगी, आपकी जठराग्नि एक्टिवेट रहेगी। अब यहाँ पर यदि आपको मोटापा है तो आप अमाउंट कम कर दीजिए, यदि आपको वजन बढ़ाना है तो आप अमाउंट धीरे धीरे बढ़ाते जाइए। चीज़ एक ही है, एक ही तरीके से आपको शेड्यूल फॉलो करना है तो आपका दोनों ही व्यक्तियों को फायदा हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद तीसरी जो पॉइंट आती है जो hormonal imbalance के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है स्ट्रेस मैनेजमेंट करना। यदि आप स्ट्रेस में हो तो आप कुछ भी कर लो, आपको हमेशा ही प्रॉब्लम आएगी। बहुत सारे लोग मानने लगे हैं कि नहीं, स्ट्रेस तो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा ही है, जब तक ज़िंदा है तब तक तनाव तो रहेगा ही। ऐसा नहीं है, भगवान ने आपको स्ट्रेस फ्री बनाया है। हमारी बॉडी स्ट्रेस को नहीं झेल सकती। हम जब भी स्ट्रेस में होते हैं हमारी बॉडी में अलग अलग प्रकार की बीमारियां उछल कूद मारने लगती हैं। कभी किसी का घुटने का दर्द बिना किसी कारण के दर्द देता है, कभी कमर दर्द होने लगता है, कभी सिर दर्द होता है, कभी एसिडिटी बनती है। तो यदि आपको स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है तो आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट करना ही पड़ेगा। यदि आपको स्ट्रेस ज़्यादा नहीं है तो भी आपको अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा कि आपको फ्यूचर में भी स्ट्रेस ना हो। स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए महीने में एक दो बार गेट टुगेदर किया करिए अपने दोस्तों के साथ, फैमिली वालों के साथ, जो भी आपको पसंद है उनके साथ में टाइम स्पेंड किया करिए। हफ्ते में कम से कम दो या तीन बार अपनी पर्सनल एक्टिविटी के लिए थोड़ा सा टाइम निकाला करिए। डांसिंग, पेंटिंग, जो भी आपको पसंद है, वॉट एवर, सिंगिंग वगैरह, जो भी आपको अच्छा लगता है उसके लिए थोड़ा सा टाइम निकालिए, उसमें टाइम इन्वेस्ट करिए। मोटिवेशनल किताबें पढ़िए यदि आपको पसंद है, यदि आपको म्यूजिक सुनना अच्छा लगता है तो म्यूजिक सुनिए, या कुछ भी आपको जो भी एक्टिविटी पसंद है। क्रिएटिविटी वाली जो भी चीज़ होती है ना वो हमेशा स्ट्रेस लेवल कम करती है। तो थोड़ा सा कुछ क्रिएट करिए, अच्छा लगता है जब आप कुछ क्रिएट करते हो ना, भले ही वो चाहे जितना बकवास हो दूसरों के लिए। कभी कुछ आपने आर्ट बना लिया, घर में कुछ बना लिया, कोई खाने की चीज़ बना ली, ठीक है, कोई दूसरा तारीफ नहीं करेगा लेकिन आपको खुद को अच्छा लगेगा। तो जो भी ऐसी एक्टिविटी है जो आपको थोड़ा सा क्रिएट करने का मौका देती है, आपके स्ट्रेस लेवल को कम करती है, उसके लिए टाइम ज़रूर निकालिए। चाहे आप हाउस वाइफ हो, चाहे आप वर्किंग वुमेन हो, चाहे आप ओल्ड एज के हो, चाहे आप कुछ भी किसी भी कंडीशन में हो, यदि स्ट्रेस मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो आपकी ज़िंदगी को बैलेंस बनाए रखने का काम करेंगे। प्लीज़ इनके ऊपर फोकस करिए, थोड़ा सा टाइम हर चीज़ के लिए निकालिए। आज के वीडियो में इतना ही। यदि आपको मुझसे पर्सनली बात करनी है तो वेबसाइट के थ्रू पर्सनल कंसल्टेशन बुक करना होगा। यदि कोई छोटी मोटी बात है तो आप कमेंट करके ही बता सकते हैं। पर्सनल बात है तो आप मुझे फेसबुक पर मैसेज कर सकते हैं, इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं। और, और कुछ नहीं, चलो बाय बाय।